हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं PNB GILTS इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। PNB GILTS इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट से वो लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other incomes को मिलाकर, मतलब interest on income and dividend income, rental income and बहुत सारी अलग अलग इनकम्स है। इन सभी इनकम्स को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर twenty nine thousand six hundred fifty eight point forty five lakh rupees का देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर इनकम में गिरावट आई है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छी पॉजिटिव चीज़ देखने को मिलती है, पॉजिटिव रैली देखने को मिलती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो फाइनेंस कॉस्ट एंड अलग अलग बहुत सारे एक्सपेंस को मिलाकर कंपनी का टोटल यहाँ पर expense twenty eight thousand five hundred four point seventy one million sorry lakh rupees का देखने को मिलता है। जिस प्रकार से कंपनी की income quarter and quarter base के ऊपर कम हुई है, वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी कम हुआ है, जो कंपनी के लिए एक बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के एक्सपेंस है, जैसे कि इनकम बढ़ी है वैसे यहाँ पर एक्सपेंस भी बढ़ रहे हैं, जो आप लोग चीज़ ज़रूर से ध्यान में रख के चलना। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी का six hundred nine point thirty one lakh rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। कंपनी के यहाँ पर से अर्निंग पर शेयर की बात करें ईपीएस की, तो ईपीएस इस कंपनी का यहाँ पर zero point three four rupees पर ट्रेड हो रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के ईपीएस में भी एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। ओवरऑल इस कंपनी का जो रिजल्ट है वो यहाँ पर से डिसेंट है। कंपनी के प्रॉफिट्स यहाँ पर कंपनी लॉस मेकिंग बिजनेस कर रही थी तो प्रॉफिटेबल आ चुकी है, जो एक अच्छी बात है। बाकी यार ओवरऑल इस कंपनी का रिजल्ट है वो डिसेंट है, ना बहुत अच्छा ना बहुत बुरा, इस प्रकार का कंपनी का रिजल्ट है। इस कंपनी के अंदर साठ रुपये से लेकर पंचावन रुपये, ये दोनों ही यहाँ पर से बहुत ही अच्छे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है मीडियम टर्म के लिए। तो यार इस कंपनी के अंदर साठ रुपये और पंचावन रुपये के लेवल्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। बाकी इस कंपनी के अंदर पचास रुपये के आसपास और चालीस रुपये पर भी इस कंपनी के अंदर अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिल जाता है। बिकवाली करना चाहते हो तो इकहत्तर रुपये का लेवल, सेवेंटी सेवन रुपीज़ का लेवल और यहाँ पर नाइन्टी टू रुपीज़ का लेवल है जहाँ पर बिकवाली करके चल सकते हो, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन इस कंपनी को लेकर। बाकी यार एक चीज़ ज़रूर से याद रखना, कंपनी के अंदर मेरी सलाह नहीं रहेगी कि यार इन्वेस्टमेंट करके चलो, इन्वेस्टेड हो तो होल्ड ज़रूर से करके चल सकते हो, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय, लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.